तो अभी हम लोग बात करेंगे मेन लगन वालों के लिए अभी जो जुलाई का महिना आ रहा है ये कैसा बितेगा जो अभी आप ये चार्ट देख पा रहे हैं ये चार्ट आपका जुलाई के इसाब से ही तियार किया गया है फिर भी गोचर ये इस्तितियों में परिवर्तन के कारण कुछ ग्रहों की इस्तितियों में बदलाव आ सकते हैं तो सबसे पहले हम गोचर को ही देखेंगे जैसा कि हम हमेशा ही करते हैं उसके बाद कुंडली के इसाब से हम आगे बढ़ने वाले हैं तो सबसे पहले देखें गोचर ये स्तितियां काफी महतुपन है, गोचर से आपको ये पता लग जाता है कि कौन सा ग्रे वक्री हो रहा है, कौन सा ग्रे किस रासी में गोचर कर रहा है, सबसे पहले देखेंगे यहां हम सूर्ये को, सूर्ये 15 जुलाई तक मिथुन रासी में करेंगे इसके बाद ये करक रासी में चले जाएंगे बुद का गोचर देखोगे तो 8 जुलाई से ये करक में परवेश करेंगे और फिर 25 जुलाई से फिर से इनका रासी प्रिवर्तन होगा और ये सिंग रासी में चले जाएंगे शुक्र 7 जुलाई से सिंग रासी में परव अभी राहू मेस में गोचर कर रहे हैं तो यह गोचरी इश्टितिया हैं जहांपर आप यह देख सकते हैं कि कौन सकर Tibet कहां गोचर कर रहा है और उसका कैसा प्रभाव रहने वाला अब हम प्रभाव की बात करेंगे सबसे पहले स्टार्ट करनेंगी यहां पर आपके लगने इ गुरू का गोचर आपके दूसरे भाव में हो रहा है और यह राहू के साथ अभी गुरू चांडाल योग बना रहे हैं तो यहां पर धन समंदी इस्तितियों के मामले में काफी अच्छी इस्तिति यहां पर नजर आती है आपको धन धानने से काफी ज़्यादा भरपूर करें और आपकी खुद की मैनत भी इसमें काफी ज़्यादा काम आएगी गुरू का दूसरे भाव में गोचर करना आपके कैरियर के लिए भी काफी अच्छा रहेगा देखा जाए तो इस इस्तिति में आपको पैसे बढ़ सकते हैं यानि धन की वर्दी होगी प्रोपरिटी की व वज़े से आपको थोड़ा सा यहाँ पर फैमिली की साथ समंदों को लेके सावधानी रखनी चाहिए इसके अलावा ज्यादातर मामलों में ये राहू और गुरू आपको प्रोपरिटी के मामलों में बहुत अच्छा सपोर्ट करेंगे साथ ही आपके कैरियर और आपके वर लोगों को मिल रहा है आपके वरक प्लेस पर जो आपको समस्य हैं उनसे आप निजात पा सकते हैं तो गुरू की 5 वी द्रश्टी यहाँ पर अ पर ए गुरू की 5 वी और रहु की रखनी और रहुत पर और रही है तो जो लोग अकल्ट में interested हैं उनके लिए भी ये इस्तिती काफी अच्छी नजराती है साथ में आपको अचानक से कहीं से धन की प्राप्ती होना या आपको कोई अकल्ट से जुड़े हुए कारिये से धनलाब होना इस परकार की इस्तितियां नजराती है अब ये जो इस्तिती है कहीं न कहीं आपके कारिये छितर से जुड़े हुई हो सकती है क्योंकि गुरू आपकी 10th लोड भी है 10th लोड होने की वज़े से आप अगर अस्टम भाव से जुड़े हुए कोई भी कारिये में अभी सलंग है चाहे आप रिसर्च कर रहे हैं चाहे आप अकल्ट से जुड़ा हुआ कोई कारिये कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको राहू और गुरू दोनों ही बहुत अच्छा सपोर्ट करेंगे और उसके बाद ये अपने ही घर को देख रहे हैं तो यहाँ पर प्रमोशन वगरे होने के काफी जढ़ा तेज चांस बन रहे हैं आप लोगों के लिए जिन लोगों को जॉब नहीं मिला है उन लोगों को जॉब मिलने के काफी ज्यादा चांसे हैं साथ इसाथ अपना आप कुछ कर रहे हैं माली जी आप अपना कुछ बिजनस वगरे स्टार्ट किये वे हैं या कोई आप किसी को खुद आप जोब दिये वे हैं कहीं पे तो उन मामलों में यहाँ पे आपको गुरो और राखु दोनों ही सपोर्ट करने वाले तो केरियर के दिश्टिकोंट से देखा जाए तो कुछ हद तक यह हम मान सकते हैं कि यहाँ पे केरियर के मामले में इस्तिती काफी अच्छी ही रहेगी लेकिन अगर आपकी स्वास्ते के दिश्टिकोंट से देखा जाए तो आपको कुछ समस्या आ सकती है जैसे कि आपका जो मन है काफी ज़दा depression में चला जाए, या आपका जो obsession है काफी ज़दा बढ़ ज़ए, साथ ही आपका वजन बढ़ना और आपका जो सरीर का मोटापा है, वो बढ़ना ऐसे इस्तितियाँ सामने आ सकती है, अब हम यहां से आगे बढ़ेंगे और देखेंगे मंगल के गोचर को, मंगल सेकंड लॉर्ड है और नाम घर के स्वामी है, मंगल का गोचर चठे गर में होगा और यहां यह शुकर के साथ रहने वाले हैं, देखें यहां पे सबसे पहले तो आपके यह सेकंड लॉर्ड है, से का लगने इस भी क्योंकि राहूं के साथ है तो आपको लोग कुछ हद तक बदनाम करने की कोशिस कर सकते हैं अपने व्रक प्लेस पे और इस समंध में पूरूसों के चार्ट में इस प्रकार की इस्तियां ज्यादा डवलफ हो रही है और शुकर क्योंकि आपके लिए पतनी के कारक है ऐसे में आपको सावधानी हमेशा रखनी है जब भी आप अपने व्रक प्लेस पे काम कर रहे हैं तो किसी और की तरफ आपका एट्रेक्शन हो जाता है या कुछ और ऐसी कंडिशन्स बन जाती है जिस वज़े से आप इंट्रेक्ट करते हैं इस्तियों के साथ तो ऐस में यहां पर थोड़ी सावधानी बरतना काफी ज़्यादा जर्री हो जाएगा अब यहां जो सनी है वो वक्री होके भी दृष्टी डाल रहे हैं इन दोनों के उपर तो यहां इस वज़े से कही ना कहीं कुछ रिलेसंसिप वगरे बनने के भी चांसिस बन सकते हैं और आप आपको बरक प्लेस पे जितने भी प्रकार की समस्य आरही हैं उन समस्याओं में सबसे बड़ी समस्या एक यह भी हो सकते है कि आपको अपने कलिक्स के साथ कैसा बिहेव करना चाहिए आपको उनके साथ कैसे रहना चाहिए और आप अगर उनका विरोध नहीं कर रहे हैं लेक की स्वामी होने की वज़े से आपकी वानी का प्रभाव आपके केरियर पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा तो आप कोसिस करें अपनी वानी पर कंट्रोल जरूर रखें और तुरंत परतिक्रिया बिल्कुल ना दें इसके अलावा ये मंगल शुकर के साथ रहेंगे तो आपको relationship में काफी सारी problems आ सकती है relationship में बहुत बार आपको ऐस अंतुष्टी मैसूस हो सकती है अपने जिवन साथी के साथ अलागि हम आगे शुकर के लिए बात कर ही रहें तो शुकर के भी चर्चा करेंगे तब और बात आपको clear हो जाएगी अब मंगल यहां से जो कि मंग place को छोड़ के कहीं दूर जाना पड़ सकता है अपने काम के लिए साथ में आपका भग्य भी काफी अच्छे से आप लोगों को साथ देगा अब उसके बाद यह देख रहें बारवे भाव को और लगन को बारवे भाव को जब यह देख रहें तो यहां सनी गोचर कर रहें क आप लगन को देखनेसे आपकी आक्रामक तक और ज्यादा बढ़ा देते हैं इस वजह से आप किसी के साथ भी विवाद में पढ़ सकतें तो विवादों से आप जितना ज्यादा दूर रहेंगे उतना ही बेहतर रहेगा उसके बाद देखेंगा हम के शुक्र को शुक्र जो दाल रहे हैं तो शुक्र वाली चीजों में यहां पर कमी आएगी निस्ट रोप से और शुक्र वाली चीजों में जब भी कमी आएगी तो आप लोग अगर मैरीड हैं तो मैरीड होने की वज़े से पार्टनर के साथ कुछ रिलेशनसिप के इशू जा सकते हैं साथी वरकप्लेस पे आप इस्तरियों से जगड़ा कर सकते हैं तो इन इस्तितियों में थोड़ी सावदानी रखनी पड़ेगी आप क्योंकि दोनों ही प्लनेट आपके ब पर आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे बुद के बारे में देखिए बुद का गोचर काफी महतोपन है बुद दो किंद्रभाओं के श्वामी है और बुद का गोचर होगा आपके पंचम भाव में इनका जो गोचर हो रहा है देखिए सब्टमेस है तो अगर आपका है तो तो आप कोई अच्छी प्लानिंग कर सकते हैं अपने बिजनस के लिए, अपने बिजनस के लिए कोई अच्छी योजना बना सकते हैं आप लोग, इसके लावा ये चतुर्थेस हैं, चतुर्थेस होके सेकंड में अपने से सेकंड में गोचर कर रहे हैं, और यहां ये अपने स से ग्यारवे में गोचर कर रहे हैं तो बुद की जो इस्तिति है बहुत ही अच्छी मानी जाएगी यहाँ पर अब जो student लोग हैं जो में लगन वाले उनको भी यहाँ पर काफी बहतर रिजल्ट आने वाले हैं क्योंकि बुद का जो रिजल्ट है काफी प्रभावी रहेगा आ मेरने लेंगे या किसी चीज़ को आप समराइज करेंगे मेमराइज करेंगे तो आपके लिए यहाँ पर काफी अच्छे स्थितियां डवलप होंगी इसके अलावाद जो में लगन वाले लोग सेर मार्केट वगरे से पैसे कमाते हैं उन लोगों के लिए बुद की स्थिति काफी ज्यदा फाइदा ये दे सकते हैं अब हम आगे बढ़ेंगे यहांसे और चंद्रमा के बारे में बात करेंगी देखिए चंद्रमा का गुचर काफी खास है शुरुआत में चंद्रमा की स्थिति को देखा जए तो यह व्रश्चिक रासी में रहने वाले यहां पर यह उसके बाद चंदरमा आपके 10th house में जब ये जाएंगे तो आपको आपके जोब में कोई creativity से फाइदा होगा, आपको आपके skills से फाइदा होगा, आपको आपकी जो education है, आपने जो कुछ सीखा है, उससे आपको लाब दिलाने वाले हैं, तो बाद में इनका जो गोचर रहेग कि स्वामी बनते हैं आपके चार्ट में, और सूरिय का कोचर काफी ज़्यादा खास रहने वाला है, सूरिय चोथे घर में रहने वाले हैं, मित्धुन रासे में, और इनकी ये इस्तिती 15 तारिक तक रहेगी, यानि 15 जुलाई तक, 15 जुलाई तक की इस्तितियों में आपको जोब बगरे मिलने के चांसेज, प्रमोशन बगरे मिलने के चांसेज, आपके वरक प्लेस में कुछ चैंजिस होने के चांसेज बनेगे, इसके लवाब बोस के साथ आपका विभार काफी अच्छा रहेगा, लेकिन यहाँ पर कुछ इस्तितियों में बोस के साथ इगो प्र कर रहे हैं नए नए हैं उन लोगों के लिए भी ये गोचर काफी खास रहने वाला है उसके बाद सुरिये जाएंगे आपके पंचम में पंचम में जाने से ये 15 तारिक के बाद ये इस्तितियां होंगी तो यहां पर आपको संतान वगरे से जुड़ा हुआ सुख देंगे और संतान के साथ थोड़ी बहुत मतवेद जरूर सामने आ सकने लेकिन अवरोल आपकी जो पंचम भाव से जुड़े वेकारी हैं उनमें काफी ज़्यादा तेजी आएगी तो ये स्टुडेंट्स के लिए भी काफी अच्छी रहेगी और सुरिये यहां से आपकी लाविस्तान को देखेंगे लाविस्तान को देखने की वज़े से आपको काफी फाइदा करवाएंगे आपका नेट्वरक बढ़ाएंगे आपकी परतिस्ठा बढ़ाएंगे आपकी क्रियेटिविटी बढ़ाएंगे तो काफी सारा फाइदा आपको सुरिये देने वाले हैं इसके बाद हम यहां से आगे वड़ेंगे, अब बात करेंगे Sunny के बारे में, Sunny का गोचर काफी खास रहने वाला है, Sunny क्योंकि वकरी चल रहे हैं, वकरी चलने से देखिए जिन लोगों को भी विदेश से पैसा आ रहा हो और क्योंकि बारवे भाव में तो ये गोचरी कर रहे हैं तो आपको आँखों से जुड़ी हुई समस्याओं के लिए विसे सावदानी रखनी है साथ ही साथ जो लोग foreign settle होना चाते हैं वो भी अपना plan कर सकते हैं क्योंकि अभी आपके लगनेश का जो गोचर हो रहा है राहों के साथ हो रहा है और सनी यहाँ पे आपके बारवे भाव में यानि बारवे भाव में खुद की हिरासी में गोचर कर रहे और वो भी वक्री होकर तो आपका कोई भी foreign settlement से समधित कारी है वीजा से जुड़ा हुआ आपका कोई कारी है वो आपका बनेगा तो जितने भी कारी आपके अटकेवे हैं या आपको foreign से कोई पैसा आना था वो अटकावा है उन सबी कारीों में यहाँ पे तेजी आती हुई दिखेगी और क्योंकि मंगल की भी यहाँ पे दर्ष्टी पड़े उस वज़े से भी आपके कारी तेजी से बनने लगेंगे तो यहाँ आपको कोई विसेज दिक्कत नहीं होने वाली थोड़ा सा आपके जो खर्चे होंगे कुछ वेर्थ में आपके जो खर्चे जाने वाले हैं उनको आपको मैनेज करना पड़ेगा तो सनी का कोचर हम काफी अच्छा यहाँ पे मानेंगे अब हम बात करेंगे आगे बढ़के कुछ अच्छे और खराब दिनों की लेकिन उससे पहले मैं आपको पता दूँ अगर आप राहू का रासे वाले गोचर का वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरी चैनल पर प्लेलिस्ट से करके वो वीडियो देख सकते हैं तो अब हम देखेंगे कुछ अच्छे दिनों को अच्छे दिनों में काफ़ी सारे अच्छे दिन आप लोगों के लिए इस बार निकल के आ रहे हैं जिसमें से 2-3 उसके बाद 13-14, 17-18, 19 फिर 29 और 30 ये दिन आपके लिए बहुत ही बहतर रहने वाले हैं इस मन्त में तो इस मन्त में आपका कोई भी जो काम इजीली नहीं बन पारा जिसमें आपको काफ़ी हाड़ वर्क करना पड़ रहे हैं काफ़ी ज़्यादा कोसिस करने के बाद भी आपको कठिनाई आरी तो उन कामों को आप इन दिनों में प्लान करके पूरा कर सकते हो इसके बाद देखेंगे कुछ खराब दिनों को, खराब दिनों में बात की जाए तो चंद्रमा का गोचर जब सिंग रासी में होगा, तो 20 और 21 तारीक को, ये समय थोड़ा सा आपके लिए खराब रहेगा, 20 और 21 को आपको अपने रूटीन को पुरा करने में प्रेशानिया आ सकती है, किसे की साथ विवाद मौल लेने से काफ़ी ज़्याद आपको प्रोब्लम आ जाएगी, अचानक से आपको डिप्रेशन जैसी समस्याइं आ सकती है, मन में काफ़ी ज़्यादा भैर रह सकता है, चंद्रमा का गोचर जब कॉंबे में होगा 6 और 7 तारीकों, तो इस दोरान आपको स्वास्ते समंदी इस्यूज आ सकते हैं, आपको कोई खर्चा हो सकता है, होस्पिटल से रेलेटेड आपको कोई खर्चा बड़ा करना पड़ सकता है, इसके इलावा चंद्रमा का आपके बारवे भाव में रहना, इस वज़े से आपको डिसीजन लेने में काफ़ी परेशानी आएगी, और इवन आपके कुछ महतोपन डिसीजन अगर आपने इन दो दिनों में ले लिए तो वो काफ़ी गलत हो सकते हैं, तो ये कुल मिलाकर ऐसे दिन जहां पर आपको कुछ परेशान यहां भी सामने आएंगी, तो फिलाल हम पूरा डिस्कुसन कर चुकें, फिलाल वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद,